तो यार इस question को अगर आप देखा हुए ठीक है और अगर आपने थोड़ी प्रेक्टेस अगरे की होगी बाइनरी ट्रीक है तो इसका logic मैं आपको ऐसी बताता हूँ तो इससे पहले कि यार मैं इसको implement करूँ यहां पर आप एक बार इसको खुद try कर लेना मैं logic आपने वो कुछ नहीं करना है यार कोई सभी traversal चला जो इस पर ट्री पे ठीक है और leaf nodes के होते हैं leaf nodes वो इंगे है जिनका कोई भी child नहीं होने वाला है ठीक है चाइल्ड नहीं होने वाला है उसका क्या मतलब है उसका मतलब यह है कि यार जो node है अगर उसका left child और right child दोनों नल होने वाले है ठीक है तो वो leaf node होगा तो उसको आप count कर लो और count return कर दो ठीक है तो यह आपको करना है तो आप एक बार try कर लो है ठीक है उसके बाद फिर मैं आपको logic तो बताई दूँ है इसका बहुत simple सा है इसमें कोई ज्यादा issue होना नीची है अपन को ठीक है तो अभी आपने try कर लिया होगा तो इसको अपन देख सकते हैं अभी इसको थोड़ा सा visualize करा लेते हैं तो सबसे पहले suppose करो कि एक tree है एक tree अपने बास है जिसमें खाली एक node है अपने बास ठीक है तो इसमें क्या होगा इसमें सबसे पहले हम अपना count leaf का function मना लेते हैं इंग बार ठीक है तो इसमें क्या करने वाले हम इसमें अगर तो अपना जो root है वो नल है तो यहां पर अपना root था अगर अपना root नल है तो इसमें क्या होगा return कर दो क्या ठीक है अगर root नल नहीं है मतलब की खाली एक ही node है अपने बास तो अगर यह leaf node है अगर root का left अगर अगर यह इक अगर अगर नहीं है यह आद्ट रूट का राइट भी नल है ठीक है रूट का लेक्ट और राइट दोनों नल है तो इसमें क्या होने वाल है तो रिटर्न कर दो क्या pa रिटर्न कर दो वन है ठीक है मतलब कि अगर अपने पास काली एक ही नोड है तो हम वन डितन कर रहेंगे क्या एक ही लीफ नोड है तो उसके बात अब suppose करो कि एसा क्टी हो ठीक है तो इस के इसमें दो आपनारे लीफ नोड हो है तो इस केस में अबन क्या कर रहे हूं है इस केस में अगर हम देखें तो सबसे बाले हम क्या करेंगे हम left subtree के leaf notes count कर लेगे ठीक है ,right subtree का भी leaf note count कर लेगे और दोनों को जोड़ के return कर लेगे बस नोट्स काउंट करने तो इसका मतलब हमें left में जाना पड़ेगा ठीक है left sub tree में तो यहां से अगर हम देखें तो यहां से recursive way में हम left sub tree पे जा रहे हूंगे ठीक है तो root का left कि अगर दो कि अगर कि अगर कि अगर कि इन्ट काउंट लेफ्ट है उसमें क्या हुआ रूट का लेफ्ट हमने वेल दिया ठीक है काउंट राइट अगर हम करें काउंट लेफ्ट और काउंट राइट जो हमने किया तो यह दो वैल्यूज हम इसमें स्टोर करेंगे ठीक है तो आप इस ट्री को एक्जाम्पल ले सकते हो अब सब उसकर हो काउंट लेफ्ट जब चलेगा तब किसे होगा काउंट लेफ्ट में रूट का लेफ्ट क्या मतलब यहां पर आए हम ठीक है उसके बाद फिर यहां पर और इस केस में क्या होगा root का left null है और root का right भी null है को रिटन करा दो क्या one तो यहां count left में one value store हो चुके होगी ठीक है ऐसी count rate में जाएंगे तब क्या होगा यहां से भी one value आ रही होगी तो इसमें भी one value store हो चुके होगी यहां से one आया अब क्या तरहेंगे इंदोनों को जोड़ देने question खतम हो तो जोड़ देंगे count left plus count right कर दो और return करा दो return करा दो क्या count left plus count right ठीक है तो इस case में one plus one two return हो जाएगा तो answer क्या आ रहा है answer हो रहा होगा हमारा two ठीक है एक दो और tree पे इसका example यूज कर लेते है ठीक है ऐसा कोई tree है तो इसके leaf nodes count करने होए ठीक है तो देखते है इस code से आ रहे है क्या तो सबसे पहले यहां पे root है ठीक है तो root equal to null तो है नहीं यह भी नहीं है तो count left में जाएंगे यहां आएंगे ठीक है root equal to null नहीं है यह वाला भी नहीं है क्योंकि अभी यहां पे है उसके बाद root के left में जाएंगे तो वापस यहां पे आएंगे वापस यहां पे आए तो return कर दो क्या one क्योंकि यह leaf node है तो यह हो गया क्या one return कर दो यह आप ठीक है अब इस case के right में जाएंगे count leaf root का right रूड के राइट में जाएंगे तो हिदर आ गये तो इसक डल क्या हो यह रिटन करतृ क्या बबंढ़ कि ответ t01 यह वान आया यह बन धूर को चुड़ के टीन रिटन करतो तो यहाँ से भी ड़्यर ठीक है अब इसके लिए रूट के राइट में जाएंगे तो यह वाला जो है आउंट लीफ रूट का राइट इसमें जाएंगे ठीक है यहां गए तो वह यह यहां पर आए अभी हो उसके बाद फिर क्या यह लीफ नोड है जी हां है तो रिटन कर दो वन वन काउंट रेट मे वन आगया यहां पर वन रिटन हो गया है काउंटलेफ्ट के टू काउंट्र रेट के वन ठीक है डूबिलसर वन इंट में तो प्लास वन थ्री यो जाएगा और यहां से हम थ्री वापिस रिटन करवा रहे होंगे और अगर आप इस प्री को देखो तो एक लिफ नोड 2 ली तो इसका आनसर क्या है ठीक है तो यह बहुती है और बंज़िक सा एक क्वेश्चन दर तरीका तो अगर आपको समझ आए तो आप पॉमेंट्स में बूद सकते हो ठीक है वैसे तो यह काफी सिंपल और इसका कोड आपको मिल जाएगा उसकी कोई दिक्कत नहीं है ठीक है और अगर आपको मारे काम अगरे पसंद आ रहे है ठीक है तो आप लाइक कॉमेंट शेयर कर सकते वीडियो ठीक है और उसके बाता आपको दाई गया रहे है नदे मारे